स्वागत है आपका अपना प्यारा सा YouTube चैनल TANWEER SIR पर। आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार, सलाम, आदाब। मेरे प्रिय साथियों, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि सक्षमता परीक्षा जैसे ही समाप्त होगा उसके बाद इस चैनल पर आपका जो ये चैनल प्यारा सा जो चैनल TANWEER SIR है, इस पर विद्यालय प्रधान शिक्षक के लिए तैयारी कराई जाएगी। इसके लिए वीडियो अपलोड किया जाएगा और मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोगों का एग्ज़ाम बहुत ही अच्छा गया होगा। अब एग्ज़ाम भी ख़त्म हो गया है, समाप्त हो गया है, तो मेरे भाई मेरे दोस्त आप लोग प्रधान शिक्षक का फॉर्म ज़रूर भरिएगा। अगर आप भरने लायक हैं, यानी आप भर सकते हैं, तो आपका आठ साल का एक्सपीरियंस जो है वो हो गया है तो तो ज़रूर भरिएगा। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। और लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा कि ये नहीं कि एग्ज़ाम के समय में तैयारी करेंगे, ऐसा नहीं होना चाहिए। उसके लिए अभी से ही आप तैयारी कीजिए। मैं अभी से ही, आज से ही वीडियो अपलोड कर रहा हूँ और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा, जो भी नए दोस्त हैं आपके या जो भी दोस्त हैं जो इस चैनल को नहीं जानते हैं, प्लीज़ उनको शेयर ज़रूर कीजिएगा। और आप पहली बार आए हैं इस चैनल पर तो शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, उसके बाद शेयर कीजिएगा, क्योंकि सब्सक्राइब करते हैं तो मुझे काफ़ी हिम्मत मिलती है, मुझे सपोर्ट मिलता है आपका। सब्सक्राइब करने में कोई पैसा नहीं लगता है, बस एक सेकंड का समय लगता है। इतना मेरे लिए आप ज़रूर कीजिए और आज से ही लग जाइए, क्योंकि ये एग्ज़ाम जो है बीपीएससी के द्वारा लिया जाएगा, इसलिए थोड़ा सा अभी मेहनत आज से ही करना पड़ेगा, इसलिए लग जाइए ईमानदारी पूर्वक। तो सामान्य अध्ययन से यह क्वेश्चन हम आपको दे रहे हैं। चलिए 20 प्रश्नों का ये पहला सेट है, जल्दी से सब्सक्राइब करिए और आप इस चैनल पर आगे बढ़िए। पहला नंबर क्वेश्चन देखते हैं भाई, और यह जो है मैं ऑप्शन जो होगा सभी ऑप्शन का नाम नहीं लूँगा, यहाँ पर जो आंसर होगा उसको बताऊँगा, लेकिन जो आंसर होगा उस पर डील मैं जरूर करूँगा, उस पर चर्चा जरूर करूँगा, तो वीडियो को भगाइएगा नहीं, कंटिन्यू देखिएगा। होता क्या है कि जब मैं ऑप्शन पर चर्चा करूँगा तो उसमें बहुत सारे और भी नए क्वेश्चन जो है क्लियर हो जाएगा आपका। पहला नंबर क्वेश्चन है, तीसरा आंग्ल मैसूर युद्ध किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल में हुआ था? तो ध्यान देंगे, तीसरा आंग्ल मैसूर युद्ध लॉर्ड कॉर्नवालिस के कार्यकाल में हुआ था। इस युद्ध में टीपू की हार हुई। चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध जो है लॉर्ड वेलेजली के कार्यकाल में हुआ था, इसलिए यहाँ पर सही आंसर होगा option number B. Option number B इसका सही आंसर होगा लॉर्ड कॉर्नवालिस। <clears throat> लॉर्ड वेलेजली का हमने बताया, तो लॉर्ड वेलेजली जो है चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध जो है लॉर्ड वेलेजली के कार्यकाल में हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दो, दो नंबर क्वेश्चन है, ब्रिटिश संसद के लिए चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो ध्यान देंगे, दादा भाई नौरोजी लिबरल पार्टी से ब्रिटिश संसद के सदस्य बनने वाले पहले भारतीय थे। उन्हें grand old man of India के रूप में भी जाना जाता है। ध्यान देंगे, अगर पूछा जाए कि किन्हें यानी किसे grand old man of India के रूप में जाना जाता है, तो दादा भाई नौरोजी को grand old man of India के रूप में जाना जाता है। उनकी पुस्तक poverty and un British rule in India ने Indian wealth drain wealth drain into Britain, Indian wealth drain into Britain के उनके सिद्धांत पर ध्यान आकर्षित किया। रफ, रस्त गोफ्तार रस्त गोफ्तार उनका गुजराती पाक्षिक प्रकाशन था, इसलिए यहाँ पर सही आंसर होगा option number D, Dada Bhai Naoroji. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number three, three number question है, निम्नलिखित घटनाओं में सबसे पहले कौन सी घटना घटी? तो ध्यान देंगे कि संथाल हुल, क्या है भाई, के संथाल हुल जिसे संथाल विद्रोह के रूप में भी जाना जाता है, वर्तमान झारखंड, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल के क्षेत्रों में अंग्रेजों के साथ-साथ 1855 से 1856 तक जमींदारी व्यवस्था के खिलाफ हुआ, लेकिन इस आंदोलन को अंग्रेजों ने कुचल दिया था। तो इसका सही आंसर होगा, आंसर फिर देख लीजिए, आंसर देखने से पहले मैं थोड़ा सा और इस पर लंबा थोड़ा चर्चा करूंगा कि अब मान लीजिए संथाल विद्रोह है, तो भाई संथाल विद्रोह का जरा सा देख लें, 1855 ये संथाल विद्रोह जो है, लेकिन उससे पहले नील विद्रोह है, ऑप्शन नंबर ए जो है नील विद्रोह। तो नील विद्रोह जो है यह हुआ था आपको अठारह सौ, अठारह सौ उनसठ से लेकर 1860। उसके बाद है संथाल विद्रोह, तो संथाल विद्रोह के लिए है 1855 से 1856। उसके बाद है दक्कन दंगा, तो दक्कन दंगा जो है 1875 इसका है, दक्कन दंगा का है 1875 है। उसके बाद है सिपाहियों का विद्रोह यानी कि सिपाही विद्रोह, तो यह है अठारह सौ सत्तावन से अठारह सौ उनसठ। अब इसमें पूछ रहा है कि इन घटनाओं में से सबसे पहले कौन सी घटना घटी, तो इसमें बी दिख रहा है क्योंकि ऑप्शन नंबर बी जो है संथाल विद्रोह, संथाल विद्रोह ये सबसे पहले 1855 से 1856 दिया है। यही इस और ये जो जितना ईस्वी हमने यहाँ पे लिखा सबसे पहले 1855 से 1856 आ रहा है, इसलिए इसका सही आंसर होगा संथाल विद्रोह। अब संथाल विद्रोह के बारे में हमने चर्चा भी किया, अब उतना समय नहीं है कि बाकी पर भी चर्चा करूँ, बाकी का भी चर्चा कभी कर दिया जाएगा या जो ऑप्शन आएगा आखिरी में तब किया जाएगा नेक्स्ट क्वेश्चन में। <clears throat> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चार। चार नंबर क्वेश्चन है कि मंगल पांडे ने विद्रोह का नेतृत्व कहाँ किया था? तो ध्यान देंगे अठारह की क्रांति की शुरुआत मंगल पांडे ने 29 मार्च अठारह ईस्वी को बैरकपुर छावनी से की। उसने अंग्रेज अधिकारी ह्यूरसन, किस अंग्रेज अधिकारी? तो ह्यूरसन यानी ह्यूरसन तथा लेफ्टिनेंट बाग को गोली मार दी थी। तो इसलिए सही आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर सी बैरकपुर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, question number five. Five number question है, बिहार बंगाल काश्तकारी अधिनियम कब पारित हुआ था? तो ध्यान देंगे जरा सा, बंगाल का काश्तकारी अधिनियम अठारह में पारित हुआ और बंगाल से बिहार के अलग होने के बाद इसको बिहार काश्तकारी अधिनियम का नाम दिया गया, इसलिए इसका सही आंसर होगा अठारह सौ पचासी ईस्वी। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा अठारह सौ पचासी ईस्वी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर छह। छह नंबर क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किस अधिवेशन में राष्ट्रीय आर्थिक कार्यक्रम को अपनाया था? तो ध्यान देंगे जरा सा कि 1931 में कराची यानी कि अध्यक्ष जो है सरदार वल्लभ भाई पटेल गांधी इरविन समझौते के मौलिक अधिकारों और राष्ट्रीय आर्थिक कार्यक्रम के समर्थन पर वल्लभ भाई पटेल संकल्प गांधी जी ने लंदन में आयोजित होने वाले दूसरे गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस का प्रतिनिधित्व करने प्रतिनिधित्व करने के लिए नामांकित किया। इसलिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, कराची सत्र 1931 ईस्वी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सात। सात नंबर क्वेश्चन है, वर्ष 1823 में लाइसेंसिंग रेगुलेशन एक्ट किसने पेश किया था? वर्ष 1823 में लाइसेंसिंग रेगुलेशन एक्ट किसने पेश किया था? तो ध्यान देंगे कि जॉन एडम्स ने वर्ष 1823 में लाइसेंसिंग विनियम विनियमन यानी कि वर्ष एडम्सन ने वर्ष 1823 में लाइसेंसिंग विनियमन अधिनियम पेश किया और अधिनियम का मुख्य उद्देश्य अनिवार्य लाइसेंसिंग शुरू करने के भारतीय समाचार पत्रों को दबाना था। चार्ल्स मेटकॉफ ने वर्ष 1835 में इस अधिनियम को निरस्त कर दिया था और द लिबरेटर यानी द लिबरेटर ऑफ प्रेस की उपाधि प्राप्त की थी। किसने भाई? तो जॉन एडम्स ने। चलिए ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा जॉन एडम्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ। आठ नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने नील दर्पण का अंग्रेजी में अनुवाद किया? तो ध्यान देंगे, नील दर्पण अठारह से अठारह में दीनबंधु मित्र द्वारा लिखित एक बंगाली भाषा का नाटक है। मधुसूदन दत्त ने इसका अंग्रेजी में अनुवाद किया था। तो इसका सही आंसर होगा option number B, Madhusudan Dutt. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नौ। नौ नंबर क्वेश्चन है, समाचार पत्र हिंदुस्तान टाइम्स के संपादक कौन थे? तो ध्यान देंगे, राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान कुछ महत्वपूर्ण समाचार पत्र हैं, उसका जरा सा यहाँ पे हम चर्चा करेंगे कि जैसे वंदे मातरम जो है अरविंद घोष, यानी कि उसके संपादक नहीं, जैसे Vande Mataram, Aurobindo Ghosh, Bombay Chronicle, Firoz Shah Mehta, comrade Maulana Mohammad Ali, उसके बाद अल हिलाल अबुल कलाम आज़ाद, उसके बाद प्रताप गणेश शंकर विद्यार्थी, उसके बाद इंडिपेंडेंस मोतीलाल नेहरू। तो इसका सही आंसर होगा option number C, K M Panikkar. समाचार पत्र हिंदुस्तान टाइम्स के संपादक कौन थे भाई? तो के एम पन्नीकर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर दस। दस नंबर क्वेश्चन है, पुस्तकें राजयोग, कर्म योग, ज्ञान योग और भक्ति योग। क्या क्या है यहाँ पे भाई? पुस्तकें राजयोग, कर्मयोग, ज्ञान योग और भक्ति योग किसके द्वारा लिखित है? तो ध्यान देंगे जरा सा कि स्वामी विवेकानंद जो हैं उनका जन्म 12 जनवरी अठारह ईस्वी को हुआ था। इनके बचपन का नाम नरेंद्र नाथ दत्त था। स्वामी विवेकानंद की जयंती पर हर वर्ष राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है और अठारह सौ तिरानवे में खेतड़ी राज्य के महाराजा अजीत सिंह के अनुरोध पर उन्होंने विवेकानंद नामक उपाधि को ग्रहण किया था। उन्होंने अपनी पुस्तकों में सांसारिक सुख और आसक्ति से मोक्ष प्राप्त करने के चार मार्ग बताए, राजयोग, कर्मयोग, ज्ञान योग और भक्ति योग। नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने विवेकानंद को आधुनिक भारत का निर्माता कहा था। किसने कहा था भाई? तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने विवेकानंद को आधुनिक भारत का निर्माता कहा था। अठारह सौ निन्यानवे में उन्होंने बेलूर मठ की स्थापना की, जो उनका अस्थायी निवास बन गया और जहां उन्नीस सौ दो ईस्वी में, यानी उन्नीस सौ दो ईस्वी में उनकी मृत्यु हो गई। इसलिए इसका सही आंसर होगा option number B, Swami Vivekananda. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, कि किसने नेतृत्व में ठगी प्रथा का दमन हुआ था, यानी किसके नेतृत्व में ठगी प्रथा का दमन हुआ था? तो Lord William Lord William Bentinck ने 1828 से 1835 के बीच भारत के गवर्नर जनरल के रूप में कार्य किया। उनका कार्यकाल अठारह में सती प्रथा का उन्मूलन, ठगी प्रथा का दमन और शिशु हत्या का दमन आदि जैसे सामाजिक सुधारों के लिए याद किया जाता है। वर्ष 1835 ईस्वी में विलियम बेंटिक द्वारा ठगी और डकैती विभाग बनाया गया और विलियम हेनरी स्लीमैन को विलियम हेनरी स्लीमैन को इसका अधीक्षक बनाया गया। बाद में उन्हें अठारह ईस्वी में इसके आयुक्त के रूप में पदोन्नत किया गया। इसलिए इसका सही आंसर होगा option number D, colonel Sleeman. Colonel Sleeman के नेतृत्व में ठगी प्रथा का दमन हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह बारह नंबर क्वेश्चन है, भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक किसे माना जाता है? तो ध्यान देंगे, लॉर्ड रिपन 1880 से चौरासी ने वायसराय के रूप में अपने कार्यकाल के दौरान स्थानीय भारतीयों की दुर्दशा को कम करने के लिए कई सुधारों की शुरुआत की। इन सुधारों में प्रमुख स्थानीय स्वशासन की शुरुआत थी, जो ब्रिटिश भारत में अपनी तरह का पहला था और इसके लिए उन्हें भारत में स्थानीय स्वशासन के जनक के रूप में जाना जाता है। इसलिए इसका सही आंसर होगा रिपन। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा रिपन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन बढ़ने से पहले ध्यान देंगे जरा सा कि लॉर्ड रिपन के कुछ और सुधार जो है उसमें शामिल है, उनका सुधार और भी है, जैसे विलियम हंटर के तहत हंटर आयोग ने बड़े पैमाने पर शैक्षणिक सुधारों का आह्वान किया। उसके बाद अठारह सौ इक्यासी का पहला कारखाना अधिनियम, जिसने स्थानीय कारखाने के श्रमिकों के काम के घंटे कम कर दिए और उनकी स्थिति में सुधार करने की भी मांग की थी। उसके बाद लॉर्ड रिपन ने मद्रास वन विभाग के पुनर्गठन और भारत में व्यवस्थित वन संरक्षण के विस्तार में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह। तेरह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने 1904 के भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम को प्रतिभागी प्रतिगामी उपाय बताया है? तो ध्यान देंगे जरा सा कि भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904 लॉर्ड कर्जन द्वारा भारत में विश्वविद्यालय शिक्षा की स्थिति में सुधार के लिए पेश किया गया था। इसने विश्वविद्यालय शिक्षा के दायरे का विस्तार किया और इस अधिनियम द्वारा अनुसंधान की गुणवत्ता में सुधार के लिए प्रयोगशालाओं जैसी नई पहल शुरू की गई। उसके बाद गोपाल कृष्ण गोखले ने 1904 के भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम को प्रतिगामी उपाय बताया, इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा option number A. Option number A इसका सही आंसर होगा गोपाल कृष्ण गोखले। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर चौदह। चौदह नंबर क्वेश्चन है, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी 1934 के गठन के दौरान भारत का वायसराय कौन था? तो ध्यान देंगे, कि <clears throat> लॉर्ड विलिंगटन 1931 से लेकर 36 के दौरान भारत के वायसराय थे, यानी उन्नीस सौ छत्तीस, उन्नीस सौ इकतीस से 36 के दौरान भारत के वायसराय थे कौन? तो लॉर्ड विलिंगटन। उनकी अवधि के दौरान निम्नलिखित घटनाएँ हुई, दरअसल हम चर्चा करेंगे कि दूसरा गोलमेज सम्मेलन 1931 में, सविनय अवज्ञा आंदोलन 1932 में, मैकडोनाल्ड सांप्रदायिक पुरस्कार की घोषणा 1932 में, तीसरा गोलमेज सम्मेलन 1932 में, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन 1934 में, भारत सरकार अधिनियम 1935 में, बर्मा भारत से अलग हुआ कब? तो 1935 में, और अखिल भारतीय किसान सभा का गठन 1936 में। यहाँ पे इसका सही आंसर होगा option number D, Lord Willingdon. क्या होगा भाई? Lord Willingdon. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, हम ब्रिटेन की बर्बादी से अपनी स्वतंत्रता नहीं चाहते हैं, किसने कहा? तो ध्यान देंगे, द्वितीय विश्व युद्ध के समय जो है, यानी द्वितीय विश्व युद्ध के बाद अंग्रेजों ने भारत को डोमिनियन स्टेटस की पेश की, लेकिन कांग्रेस को यह बहुत देर से ही सही, क्या हुआ, लेकिन यह कांग्रेस को बहुत देर से जो है इसका पता लगा। भारतीयों से परामर्श किए बिना भारत युद्ध में कथित रूप से शामिल होने के विरोध में उन्नीस सौ उनचालीस में सभी कांग्रेस मंत्रियों ने प्रांतों से इस्तीफा दे दिया। लीग ने 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनचालीस को कांग्रेस शासन से मुक्ति दिवस के रूप में मनाया गया। गांधी जी ने लिखा, हम अंग्रेजों की बर्बादी से अपनी आज़ादी नहीं चाहते हैं। इस विचार को कांग्रेस के रामगढ़ अधिवेशन में अभिव्यक्त किया गया था, जब कार्य समिति ने इस आशय का एक प्रस्ताव पारित किया था। इसके बाद ब्रिटिश को द्वितीय विश्व युद्ध में कांग्रेस का समर्थन मिला था। तो इसका सही आंसर होगा option number B, Mahatma Gandhi. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सोलह। सोलह नंबर क्वेश्चन है, दांडी मार्च के दौरान रघुपति राघव राजा राम गीत किस युद्ध प्रसिद्ध, किस प्रसिद्ध संगीतकार द्वारा गाया गया? कौन सा गाना भाई, कौन सा गीत? तो रघुपति राघव राजा राम जो है यह कौन से जो है प्रसिद्ध संगीतकार द्वारा गाया गया था? तो ध्यान देंगे कि 6 अप्रैल की सुबह गांधी जी और उनके अनुयायियों ने समुद्र किनारे से मुट्ठी भर नमक उठाया। इस प्रकार तकनीकी रूप से नमक का उत्पादन किया और कानून तोड़ दिया। विष्णु दिगंबर पलुस्कर एक हिंदुस्तानी संगीतकार ने ऐतिहासिक मार्च के दौरान भजन रघुपति राघव राजा राम गाया था। तो इसका सही आंसर होगा option number A, Digambar Vishnu Paluskar. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्रह। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, गांधी जी की अनुपस्थिति में भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? तो ध्यान देंगे, कि ब्रिटिश सरकार ने कांग्रेस वर्किंग कमेटी के प्रमुख नेताओं को गिरफ्तार करके कांग्रेस को भारत छोड़ो प्रस्ताव पारित करने का करारा जवाब दिया था। इसके बाद आंदोलन का नेतृत्व करने के लिए युवा अरुणा आसफ अली के ऊपर छोड़ दिया गया था, इसलिए इसका सही आंसर होगा option number C, Aruna Asaf Ali. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर अठारह। अठारह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने अपने शासनकाल के दौरान एक नया कैलेंडर, एक नई प्रणाली या सिक्का और नए पैमाने या वनज एवं माप की शुरुआत की थी? तो ध्यान देंगे कि नवंबर 1750 ईस्वी में जन्मे टीपू सुल्तान हैदर अली के बेटे और एक महान योद्धा थे, जिन्हें मैसूर के शेर के रूप में भी जाना जाता है। वह एक सुशिक्षित व्यक्ति था जो अरबी, फारसी, कन्नड़ और उर्दू में पारंगत था। हैदर अली सत्रह सौ इकसठ से सत्रह सौ बिरासी तक शासन किया और उनके प्रसिद्ध पुत्रों टीपू सुल्तान जो सत्रह सौ बिरासी से सत्रह सौ निन्यानवे तक शासन किया, जैसे शक्तिशाली शासकों के नेतृत्व में मैसूर की ताकत बढ़ी थी। टीपू ने अपने शासन के दौरान कई प्रशासनिक नौचारों की शुरुआत की, जिसमें उनका सिक्का, एक नया मौलूदी लुनिसोलर कैलेंडर और एक नई भूमि राजस्व प्रणाली शामिल थी, जिसने मैसूर रेशम उद्योग के विकास की शुरुआत की। पारंपरिक भारतीय हथियारों के साथ तहखाने, तोपखाने और रॉकेट जैसे पश्चिमी सैन्य तरीकों को अपनाते हुए उन्होंने सुनिश्चित किया कि उनकी सेना अपने भारतीय भारतीय प्रतिद्वंदियों पर हावी हो सके और उनके खिलाफ भेजी गई ब्रिटिश सेनाओं का मुकाबला कर सके। इसलिए इसका सही आंसर होगा option number A, Tipu Sultan. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर उन्नीस। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से किस आंदोलन के दौरान गांधी जी ने एक वर्ष में स्वराज का वादा किया था? ध्यान देंगे, गांधी जी ने एक वर्ष के भीतर स्वराज का वादा किया था यदि उनका असहयोग कार्यक्रम पूरी तरह से लागू किया जाता। असहयोग आंदोलन शुरू करने का दूसरा कारण यह था कि गांधी जी ने ब्रिटिश सरकार की संवैधानिक तरीकों में विश्वास खो दिया था, जिसके परिणाम स्वरूप उपनिवेशवाद से भारतीय स्वतंत्रता के लिए अभियान चलाने वाले गांधी जी ब्रिटिश शासन के सहयोगी से असहयोगी बन गए। इसलिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, असहयोग आंदोलन के दौरान। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 20, और यह सेट का आखिरी क्वेश्चन है। 20 नंबर क्वेश्चन। मेरे भाई, मेरे दोस्त, आप जो भी हैं जल्दी से इस चैनल को अगर नए हैं, पहली बार सब्सक्राइब नहीं किए इस चैनल को, तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाला हर दिन का वीडियो आपको मिल सके। और अपने दोस्तों को शेयर जरूर कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे, समझाने का तरीका, डील करने का तरीका, इस पर चर्चा करने का तरीका आपको अच्छा लगे तो मेरे भाई एक लाइक और प्यारा सा कमेंट जरूर कीजिएगा। मेरा हिम्मत बढ़ाइए, मैं आपका हिम्मत बढ़ाऊंगा, मैं आपकी तैयारी कराऊंगा। बस आप सब्सक्राइब करके, करा कर, शेयर करके आप लोग मेरा हिम्मत बढ़ाइए। मैं आप लोगों के लिए जितना हो सकेगा उतना करूंगा, कोई कसर नहीं छोड़ूंगा। और आखिरी में आप लोगों को पीडीएफ भी मुहैया कराऊंगा, पीडीएफ भी मैं दूंगा, जै-, जो जैसे भी हो मैं पीडीएफ दूंगा आपको आखिरी में, जब एग्जाम नजदीक आएगा तब। क्वेश्चन है क्लीमेंट एटली की घोषणा के अनुसार भारत में ब्रिटिश शासन की समाप्ति किस तिथि तक होनी थी? तो ध्यान देंगे <clears throat> कि 20 जनवरी 1947 को तत्कालीन ब्रिटिश प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली ने ब्रिटिश संसद के हाउस ऑफ कॉमन्स में घोषणा की कि ब्रिटिश 30 जून 1948 तक भारत छोड़ देंगे। उन्होंने यह भी घोषणा की कि यदि नेतृत्व की समस्या का समाधान नहीं होता है तो ब्रिटिश अपने विवेक से एक केंद्र सरकार का चयन करेंगे और प्रांतीय सरकारों को शक्तियां सौंपेंगे। इसलिए इसका सही आंसर होगा option number D. Option number D इसका सही आंसर होगा 30 जून 1948। चलिए वीडियो को आखिरी तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।